नमस्कार, मैं आपने साथ जोटी, आप देखने हैं जुडी विन्यू चैनल, आजी पढ़ते हैं कुछ का स्क्राइब कीए। द्वारा हमें एंबुलेंस वाहां से नेत्र ऑप्रेशन के लिए जबर्पूर ले जाया जा रहां। द्वारा हमें एंबुलेंस वाहां से नेत्र ऑप्रेशन के लिए जबर्पूर को खीजा गया हैं। एबं या नेत्र सिविर प्रतेक मर्यीने की इकिस्तारी को आयोति किया जाएगा। मरीजों से अपिन की जाती है कि दिने भी आखों से सम्मर्णी समस्या हैं। वो ऐसे मरीज खर नहीं देकि एक सारी को देश्टी आएगेर मर्या में आकर इस विविर गाम लाख ले सकें। अपरेशन को बोल दिये हैं। इसलिए प्राइशन को बोल दिये हैं। अपरेशन की आएं। मरीजा अब मरीजों से जबल पूराथ से दल में लेजा रहा है। जिसमें 20 और 21 बतलब आज और कल कैम्प रखा हुआ था इस कैम्प में लगबद 438 मरीजू की जाश्वी कल और आज में इसमें 57 मरीज मुतिय बिंद के लिए चिंदित किये गये हैं और उनकुर जबलपूर आपरेशन के लिए भी जा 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 रहा है जो है हमारी जबलपूर की संस्ता बेव जी ने प्राले के द्वार कराया जा रहा है और यह पिछले वर्स दत वर्स भी किया गया था और आगे भी निरंतर जारी रहेगा और अभी ऐसा हो गया है कि हर मेहने की प्रतिक 21 तारिक को हमारे हां निसुल्क सिविर लगेगा निसु को भी नेत्र से संबंदित तकलीफ हो समस्या हो तो यहां मरिया जिले में इस द्रश्टी आई केर सेंटर में अपनी जाज निसुल्क जाज कराएं प्रतिक 21 तारिक को आपकर के और उस के लाज के लिए उनको जबलपूर बेज दिया जाएगा और उनका सफंतम इलाज हो ज हो जाएगे जिस के लिए अमार defined पिर मेंगेगे जाएगा जाएगेगा जिस के लिएanor.